हेलो फ्रेंड्स, मैं सुजीत कुमार पंडित आपका हार्दिक स्वागत करता हूं आपका YouTube channel internet Se Sikho में। दोस्तों, पिछली बार जो दरोगा की बहाली में जो कुछ गड़बड़ियां हुई थी और जिसको लेकर के पीटी और मुख्य परीक्षाओं में जो गड़बड़ी पाई गई थी और उसे रोक दिया गया था, उसका जो हाईकोर्ट ने उसकी सुनवाई, हाईकोर्ट में उसकी सुनवाई जो है तेरह तारीख को होगी और तेरह तारीख के बाद इसकी जो नए सिरे से फिर से इसकी रिज़ल्ट को घोषित किया जाएगा। और इसमें जो खबरें दी गई है, आपका प्रभात खबर में दी गई है इसकी खबर, इक्कीस तारीख के प्रभात खबर में इसकी खबर दी गई है। आप इक्कीस तारीख के प्रभात खबर को निकाल करके आप पढ़ सकते हैं उसकी खबर को। ये कोई फेक खबर नहीं खबर नहीं है। तो चलते हैं इसके टॉपिक्स पे। तो पुलिस अवर निरीक्षक के सत्रह सौ सत्रह तथा एक्साइज एवं इंस्पेक्टर के एक हज़ार से अधिक पदों पर बहाली को लेकर के हाईकोर्ट में तेरह फरवरी को इसकी सुनवाई होगी और चयन आयोग की ओर से दायर जितनी भी अपील हाईकोर्ट की खंडपीठ में लंबित है, उन सभी मामलों की सुनवाई एक साथ तेरह फरवरी को होगी। और मुख्य न्यायाधीश अमरेश्वर प्रसाद शाही की अध्यक्षता वाली खंडपीठ ने बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग के वकील की तरफ से इन मामलों की त्वरित सुनवाई के लिए किए गए अनुरोध को स्वीकार कर लिया है। और इसकी आयोग की ओर से दरोगा की बहाली को लेकर के जो पीटी व मुख्य परीक्षाओं में गड़बड़ी पाने पर हाईकोर्ट की एकल पीठ ने आयोग को यह आदेश दिया है कि सत्रह सौ सत्तर, सत्रह, सॉरी, सत्रह सौ सत्रह दरोगाओं की जो बहाली को लेकर के मुख्य परीक्षा का रिजल्ट नए सिरे से आरक्षण नियमों का पालन करते हुए निकालें। यह जो है मामला हाईकोर्ट में इसकी तेरह तारीख को सुनवाई होगी और तेरह तारीख के सुनवाई होने के बाद जो है इसकी सत्रह सौ सत्रह जो दरोगाओं की बहाली का, का जो रिजल्ट पेंडिंग में था, वो रिजल्ट जो है आरक्षण के नियमों को पालन करते हुए ये नए सिरे से इसकी जो रिजल्ट होगी वो निकाली दे, निकाली जाएगी और वो तेरह तारीख के बाद इसकी जो है इसकी रिजल्ट जो है वो निकाल दी जाएगी। और जो जो इस फॉर्म को भरे हुए हैं अभ्यर्थी, घबराने की बात नहीं है, वो उसका रिजल्ट जो है जल्दी आने वाला है। और जैसे ही इसकी रिजल्ट आती है, मैं वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक इस इस खबर को मैं पहुंचाऊंगा। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि जो वीडियो मैं अपलोड करते रहता हूँ वो आप तक सीधी पहुँच सके और सबसे पहले आप उस वीडियो का लाभ उठा सके। और इसे शेयर ज़रूर करें ताकि सभी अभ्यर्थियों और कैंडिडेट्स के पास यह वीडियो पहुँच सके और इस खबर का वो लाभ उठा सके। सो दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में धन्यवाद।